हेलो एवरीवन, सो आपके सामने दो टर्म्स हैं, money income and real income. ये आपके CA FOUNDATION में लगने वाली चीज़ें हैं। बहुत सारे क्वेश्चन इन टर्म्स के अराउंड आते हैं। मनी इनकम का मतलब क्या है? जब आपका सैलरी बढ़ जाता है, सैलरी बढ़ जाता है या फिर प्रॉफिट एंड लॉस बढ़ जाता है, प्रॉफिट बढ़ जाता है, इनकम कैश में ज़्यादा आता है, इनकम बढ़ जाता है, तो that is your money income. और जब किसी गुड्स के प्राइस कम होने से, पी एक्स कम होने से, प्राइस कम होने से आप जितना क्वांटिटी परचेस कर रहे हो उसमें कुछ सेविंग हो जाता है, जब आपका सेविंग हो जाता है तो उसको बोलते हैं Real Income. यहाँ पे आप मनी इनकम में इनकम इलास्टिसिटी देखोगे एंड Real Income आपको प्राइस इलास्टिसिटी वाले पार्ट में देखने को मिलेगा। जो एलन एंड हिक्स ने प्राइस इफेक्ट दिया है उसमें का एक पार्ट है इनकम इफेक्ट, वहाँ पे Real Income वाला पार्ट आपको देखने को मिलने वाला है। ऑलराइट, आई होप ये दोनों कंसेप्ट के बीच में आपका कंफ्यूजन क्लियर है।